दोस्तों अगर आप भी परिशान है अपने किचन में अपने चाकों की धार के बार-बार खराब हो जाने से जिसकी वज़े से आपके किचन में काम करने की स्पीड कम हो जाती है या फिर आपको नए चाकू बार-बार खरीदने पड़ते हैं या फिर आपको वेट करना पड़ वीडियो को तो कुछ इस तरीके से देखने में लगता है knife planet का knife sharpener और अगर पास से आपको दिखाऊं तो overall जो look है वो कुछ इस तरीके से आता है अगर इसकी build quality की बात करूं तो build quality जो है वो आपको average मिलेगी अगर मैं आपको इस तरफ से दिखाऊं तो यहां पे भी आपको joints पगयर है वो सामने देखने को मिल जाएंगे और इस तरफ भी अगर आप देखेंगे तो इस तरफ भी आपको joints पगयर है वो देखने में मिल जाएंगे जो की average built quality दिखाती है इस product की हाला कि जिस price range के अंदर आता है इसका जो price है वो 350 रुपीज है Amazon पर जब मैंने से order किया था तो उस price range के हिसाब से जो quality है वो okay okay है यहां पे आपको मिल जाते हैं blades जिसकी मदद से आपके जो knife होते हैं वो sharp हो सकते हैं अगर इसके जो weight है weight भी इसका काफी हलका है दूसरा काफी portable है यह यह यानि कि अगर आप अपने kitchen वगेरा में इसको रखना चाहते हैं तो easily आप अपने kitchen वगेरा में इसको रख सकते हैं यहां पे आपको यह grip मिल जाती है जिससे कि जब आप इसको यूज करते हैं तो उस case में जब आप इसको floor पर रखते हैं तो काफी अच्छा आपको stability इसमें मिलती है knife को sharp करने से पहले आपको बता दूँ कि इसके अंदर आपको तीन steps को follow करना होता है सबसे पहले आपको यह sharpen वाला है यहां पर अपने knife को 7-8 बारी इसके अंदर use करना होता है उसके बाद आपको prep बाला option है उसके अंदर अपने knife को 7-8 बार use करना होता है और finishing के time पर आपको अपने knife को 7-8 बार use करना होता है और उसके बाद आपको knife होता है वो properly sharp हो जाता है अब यह manual device है इसके अलावा इसमें automated devices भी आती है जिसमें की motor लगे हुई होती है और अंदर जो है roller रोल करता है जिसकी मदद से आप अपने चाकों को टेज कर सकते हैं इसको use करने से बहले हमें इस चीज के बारे में भी पता होना चाहिए तो अगर इस वाले knife को अगर आप देखें तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे अलग परीकी की धार होती है यहाँ पे आप उभार देखेंगे एक अलग परीकी की उभार आपको मिलेंगे तो यह वाले knife की इसमें आप शार्प नहीं कर सकते हैं में सबसे पहले जो मेरे ये वाला चाको इसको तेज करके आपको दिखाऊंगा इस चाको की धार अभी कितनी है सबसे पहले वो में आपको दिखा देता हूं तो अभी मैंने यहां पे एक पेपर लिया इस पेपर में आपको दिखा देता हूं कि जब मैं इसको इसको इस तरीक कि क्या कोई खास असर इसकी धार के ओपर पड़ता है या नहीं पड़ता है तो जैसा मैंने बताया था सबसे पहला स्टेप है इसको शार्पन करने का तो simply आपको दिखाने के लिए मैं इसको थोड़ा सा टिल्ट कर ला हूँ लेकिन जब आप इसको यूज करें तो इसको सीध वाला option है उसके अंदर भी मैं इसको दस बारी चलाऊंगा तो यह इसकी धार जो है वो बिल्कुल अच्छे से बना देगा तो भी 7,8,9,10 फिनिश वाला option है इसको दस बारी मैं इसको चलाऊंगा आप देखते हैं कि इसकी धार पर कोई फर्क पड़ता है या नहीं पड़ता है कि धार जो है और आप देखेंगे इतनी थेज हो गई एक हलका सा इसके प्रेशर देने से यह पेपर को इस तरीके से फाड़ दे रहा है अगेन यहां पर यह टमेटो है इसके उपर अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप देखेंगे हलका सा प्रेशर देने से ही जो टोमेटो है वो बिलकुल स्लाइस हो गया है तो इसका मतलब यह जो नाइफ शर्टमर है बिलकुल ठीक काम करता है दुबारा से एक बड़ी आपको यहां पर मैं दिखा देता हूं आपको डीक देखेंगे कि मैं इससे ट्राई कर रहा हूं सेंटस्ट तो धार इतनी कम हो गई है कि पेपर भहुत तीरी यहां पर कट रहा है इस तरफ जो है टोमेटो का हिस्सा है आप देखेंगे मैं यहां पर सेम चीज कर रहा हूं जो मैंने पिछले वाल चाकु के साथ करी ऑथीक था यहां पर प्रेशर में लगा रहा हूँ आप देखेंगá आप निशान तो आ रहे हैं लेकिन्टि यह तो हो गई फैल्द ज्यादा शार्प नीए यह नहीं है मिलेगा जो टमेटो है जिसमें हमने यहाँ पर यह तरीके की निशान यहाँ बने हुए है अब एक बार ही इसके ओपर चलाके देख लेते हैं तो आप देखेंगे कि पहले के मुखाबले धार बहुत ज्यादा तेज तो नहीं है लेकिन इतनी तेज हो गई है कि यह जो टमेटो है उसक जिखते हैं कि और ज़्यादा शार्प हो पाती है कि नहीं दुबारा से पेपर को लेके आते हैं इसकी धार में मेरे को बहुत ज़्यादा फर्क तो नहीं लग रहा है क्योंकि पहले इसकी धार जो थी वो ठीक से काम कर रही थी और अभी भी यह आल्मोस्ट वैसा ही काम कर रही है तोमैटो के उपर भी इसकी धार जो हो बिल्कुल वैसा ही काम कर रही है जैसे पहले काम कर रही थी यानि कि यह चीज़ सही है कि सेरेटीड जो धार होती है सेरेटीड वाले जो नाइफ होते हैं के ओपर ये काम नहीं करता है अगर इस प्रोड़क्ट की बात करों तो बिगिनर्स के लिए ये प्रोड़क्ट काफी अच्छा है इसके लिए आपको किसी भी तरीके की इसके बात बार आगर आपको क्लीन कर सकते हैं और इसके बाद दुबार अगर आपको लगाना हूँ तो कुछ इस तरीके से आप इपने देख के लिए करें.